Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में akshanshiya रेखाओं के बारे में बात करेंगे। किसी स्थान की स्थिति का निर्धारण दो प्रकार से किया जाता है। प्रथम खगोलीय स्थिति, जिसे एस्ट्रोनॉमिकल लोकेशन कहते हैं, जिसमें अक्षांश तथा देशांतर के माध्यम से व्यक्त किया जाता है। दूसरी भौगोलिक स्थिति, जिसे ज्योग्राफिकल लोकेशन कहते हैं, जिसमें किसी स्थान को अन्य समीपवर्ती स्थानों, देशों, स्थलखंडों तथा जल राशियों के परिप्रेक्ष्य में व्यक्त किया जाता है। खगोलीय स्थिति को समझने के लिए ग्लोब या मानचित्र पर अक्षांश तथा देशांतर रेखाओं का रेखा जाल समझना आवश्यक है। इसीलिए इस वीडियो में हम लोग latitude lines या akshanshiya रेखाओं के बारे में विधिवत जानकारी प्राप्त करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. भूगोल में किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान का अक्षांश तथा देशांतर बताया जाता है। किसी स्थान का अक्षांश धरातल पर उस स्थान की उत्तर दक्षिण स्थिति को बताता है। उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों का अक्षांश क्रमशः 90 degree उत्तर तथा 90 degree दक्षिण होता है। विषुवत वृत्त के सभी बिंदुओं का अक्षांश शून्य होता है, अर्थात भूमध्य रेखा शून्य degree अक्षांश से होकर जाने वाली रेखा होती है। विषुवत वृत्त की उत्तरी एवं दक्षिणी दिशा में एक degree के, के अंतराल से खींचे जाने पर 90 degree अक्षांश वृत्त होते हैं, यानी कि किसी भी स्थान का अक्षांश 90 degree से अधिक नहीं हो सकता। विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। अक्षांश रेखाएं काल्पनिक रेखाएं होती हैं, इनकी संख्या अनंत हो सकती है। एक degree के अंतराल पर कल्पित किए जाने पर अक्षांश रेखाओं की कुल संख्या एक सौ इक्यासी और यदि दोनों ध्रुवों को रेखा न माना जाए क्योंकि ये बिंदु के समान होती हैं तो एक सौ उनासी बताई जाती है। एक degree के अंतराल पर खींचे जाने पर किन्हीं दो क्रमागत अक्षांश रेखाओं के बीच की लंबाई 111 किलोमीटर होती है। अब बात करते हैं कुछ विशिष्ट अक्षांश रेखाओं के बारे में। धरती की कुछ अक्षांश रेखाएं जिनके विशेष नाम हैं। भूमध्य रेखा के अतिरिक्त ऐसी चार और अक्षांश रेखाएं जो विशेष हैं। उत्तर ध्रुवीय वृत्त आर्कटिक सर्कल जो छाछठ degree चौंतीस मिनट या लगभग साढ़े छाछठ degree north में है। इसके बाद है कर्क रेखा जो तेईस degree छब्बीस मिनट north पे है। मकर रेखा तेईस degree छब्बीस मिनट साउथ और दक्षिण ध्रुवीय वृत्त जो अंटार्कटिक सर्कल में है छाछठ degree चौंतीस मिनट साउथ में है।
अक्षांश भूमध्य रेखा से किसी भी स्थान की उत्तरी अथवा दक्षिणी ध्रुव की ओर की कोणीय दूरी का नाम है। भूमध्य रेखा को जीरो डिग्री की अक्षांश रेखा माना जाता है। भूमध्य रेखा से उत्तरी ध्रुव की ओर की सभी दूरियाँ उत्तरी अक्षांश और दक्षिण ध्रुव की ओर सभी दूरियाँ दक्षिणी अक्षांश में मापी जाती है। ध्रुवों की ओर बढ़ने पर भूमध्य रेखा से अक्षांश का मान बढ़ता है और ध्रुवों का अक्षांश मान 90 डिग्री है। सभी अक्षांश रेखाएँ परस्पर समानांतर और पूर्ण वृत्त होती हैं। ध्रुवों की ओर जाने पर वृत्त छोटे होने लगते हैं। दो अक्षांश रेखाओं के बीच में जो स्थान पाया जाता है उस स्थान को जोन कहते हैं। पृथ्वी के किसी स्थान से सूर्य की ऊंचाई उस स्थान के अक्षांश पर निर्भर करती है। न्यून अक्षांशों पर दोपहर के समय सूर्य ठीक सिर के ऊपर रहता है। पृथ्वी के तल पर पड़ने वाली सूर्य की किरणों को, किरणों की गर्मी विभिन्न अक्षांशों पर अलग अलग होती है। पृथ्वी के तल पर किसी भी देश अथवा नगर की स्थिति का निर्धारण उस स्थान के अक्षांश और देशांतर द्वारा ही किया जाता है। किसी स्थान के अक्षांश को मापने के लिए अब तक खगोलीय अथवा त्रिभुजीकरण नाम की दो विधियाँ प्रयोग में लाई जाती हैं, जिसे अक्षांश और रेखांश परिभाषित किए जाते हैं। अक्षांश के वृत्त विषुवत वृत्त जीरो डिग्री ईस्ट, उत्तर ध्रुव वृत्त नब्बे डिग्री और दक्षिण ध्रुव वृत्त नब्बे डिग्री होता है। जीरो डिग्री अक्षांश पर खींची रेखा भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा कहलाती है। यह संसार की कई देशों से होकर गुजरती है, जिसमें Ecuador, Colombia, Brazil, Republic of Congo, Democratic Republic of Congo, Kenya, Gabon, Uganda, Somalia, Sao Tome और प्रिंसेप, किरीबती जिसे किरीबस भी कहते हैं, मालदीव्स और इंडोनेशिया, इन सभी देशों से होकर विषुवत रेखा गुजरती है। अक्षांश रेखाओं की कुछ विशेषताओं के बारे में जान लेते हैं। सभी अक्षांश रेखाएँ एक दूसरे के समानांतर होती हैं और पूर्ण वृत्त होती हैं, अतः इन्हें पैरेलल्स भी कहा जाता है। सभी अक्षांश रेखाएँ ग्लोब पर शुद्ध पूर्व पश्चिम दिशा में खींची हुई होती हैं। सभी अक्षांश रेखाओं में केवल भूमध्य रेखा ही वृहद वृत्त या ग्रेट सर्कल कहते हैं। भूमध्य रेखा एवं ध्रुवों को छोड़कर सभी अक्षांश रेखाएँ लघु वृत्त होती हैं। भूमध्य रेखा के दोनों ओर अक्षांशीय वृत्त छोटे हो, होते जाते हैं। उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव बिंदु मात्र के होते हैं।
अक्षांश रेखाओं का अधिकतम मान 90 degree उत्तर अथवा 90 degree दक्षिण तक होता है। सभी अक्षांश रेखाएँ समान दूरी एक degree के अंतराल पर लगभग 111 किलोमीटर पर खींची जाती हैं। एक degree के अंतराल पर कुल एक सौ इक्यासी अक्षांश होते हैं। तो ये थी पूरी जानकारी अक्षांश या latitude lines के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.